नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्लास टेंथ की हिस्ट्री बुक का first lesson that is nationalism in Europe, इसका फोर्थ पार्ट पढ़ेंगे। और अभी तक जो पढ़ा है उसके आगे जो पॉइंट्स हैं उसमें जो सबसे फर्स्ट पॉइंट है वो है the making of Germany and Italy. Germany का एकीकरण और इटली का एकीकरण कैसे हुआ है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो जो सबसे पहली बात है वो ये कि यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में can the army be the architect of a nation, क्या सेना किसी राष्ट्र का निर्माण कर सकती है? यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में इस चीज़ को देखेंगे हम। और दूसरा जो पॉइंट्स है इसमें unification of Italy, unification of Italy कैसे हुआ इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले the unification of Germany in 1871। तो जैसा हम जानते हैं कि first effort for unification of Germany was done in 18 May 1848 in the form of Frankfurt Parliament. Germany के एकीकरण का पहला प्रयास 18 मई 1848 को फ्रैंकफर्ट संसद जो आयोजित हुई थी उसके रूप में किया गया था, लेकिन फ्रैंकफर्ट संसद सफल नहीं हो पाई। इस संसद के असफल हो जाने के बाद, ये जो पहला एफर्ट था 1848 का, इसके असफल हो जाने के बाद जर्मनी के एकीकरण का कार्यभार प्रसा का जो प्रधानमंत्री था ऑटो वॉन बिस्मार्क, इसने शुरू किया। After the failure of Frankfurt Sansad, the process of unification of Germany was finished in the leadership of Otto von Bismarck, chief minister of Prussia. Prussia ने क्या किया? प्रसा ने क्या किया? ऑटो वॉन बिस्मार्क ने क्या किया? अपनी कूटनीति के द्वारा और मजबूत सेना के बल पर यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी के प्रोसेस में जो राष्ट्र बाधा के रूप में काम कर रहे थे, अपोज कर रहे थे, ऑस्ट्रिया, फ्रांस, रूस और डेनमार्क, सात सालों तक इनसे लड़ाई की, सेवन इयर्स तक इनसे लड़ाई की और सबको पराजित किया कहीं ना कहीं प्रसा की सेना ने। और in coming seven years Prussia, Prussia defeated Austria, Denmark, France and completed the process of unification of Germany. In January 1871, the Prussian king, Prussian king Kaiser William Pratham, Kaiser William First was proclaimed German Emperor in a ceremony held at Versailles. तो सात सालों तक लड़ाई लड़ी और ऑस्ट्रिया, फ्रांस, रूस और डेनमार्क को पराजित किया और अंत में जाकर के जनवरी 1871 में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मन का सम्राट, जर्मनी का सम्राट घोषित किया गया और इस तरीके से जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ।
Power of Prussia was shown in this unification. Otto von Bismarck की कूटनीति, बुद्धि चातुर्य और प्रसा की सेना का बल इस यूनिफिकेशन में दिखता है। New system was established in the field of currency, banking, legal and judiciary system. Germany के एकीकरण के तुरंत बाद ही राष्ट्र राज्य को मजबूत बनाने के लिए पूरे जर्मनी में मुद्रा, बैंकिंग, कानून एवं न्याय की जो मॉडर्न फैसिलिटीज थी उन सबको लागू किया गया। Otto von Bismarck, chief minister of Prussia, is known as father of unification of Germany. इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे the unification of Italy 1871। Italy unification के पूर्व सात भागों में बटा हुआ था। Italy was divided in seven states. In only Sardinia Piedmont was ruled by an Italian princely house. Sardinia Piedmont ही एक ऐसा हिस्सा था जहां इतालवी राजा का अधिकार था। There are three people who played major role in the unification of Italy. Number one, Giuseppe Mazzini, revolutionary, जिसके बारे में हम लोगों ने पहले से ही थोड़ा सा पढ़ रखा है। दूसरा Mount Cavour, chief minister of Sardinia Piedmont, and third one is Giuseppe Garibaldi. Italy के एकीकरण में इन्हीं तीन व्यक्तियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उसमें जुसेपे मैज़नी, मैज़नी ने यंग इटली एवं कार्बोनरी क्रांतिकारी संगठनों के माध्यम से जनता में राष्ट्रवाद और इटली के एकीकरण के विचार को प्रस्तुत किया। Giuseppe Mazzini had motivated peoples and make them understand about a unified Italy. तो जो कॉन्सेप्ट है वो जुसेपे मैज़नी का है यूनिफिकेशन ऑफ इटली के बारे में। He formed secret societies to achieve their goal. हमने पढ़ा है कि शुरू से ही वो कार्बोनरी क्रांति का रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन का, बाद में इसने खुद ही, अ, यंग इटली और यंग यूरोप सेक्रेट सोसाइटीज की स्थापना की। The king of Sardinia Piedmont Victor Emmanuel second had taken responsibility to unified Italy. जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा है कि सार्डिनिया पीडमांट ही एक ऐसा स्टेट था जहां विक्टर असली, अ, इटालियन किंग का शासन था। विक्टर इमैनुअल सेकंड ने जिम्मेदारी ली यूनिफिकेशन ऑफ इटली के लिए। He had started many reforms in economy and in, in the area of political right and make a strong army for unification of Italy.
Cavour, Chief Minister of Sardinia Piedmont, had made a treaty with France so that Sardinia Piedmont may oppose Austria. तो जो कावूर जी थे उन्होंने फ्रांस के साथ में संधि की ताकि वो ऑस्ट्रिया को अलग थलग कर सके और यूनिफिकेशन ऑफ इटली के प्रोसेस को पूरा कर सके, क्योंकि यूनिफिकेशन ऑफ इटली में जो के प्रोसेस में जो मुख्य विरोधी था, अपोज करने वाला जो राष्ट्र था वो ऑस्ट्रिया था। A large no number of volunteers under the leadership Giuseppe Garibaldi joined. Giuseppe Garibaldi ने सिसेलिया प्रांत में अपने विचारों से प्रभावित करके हजारों लोगों को वॉलंटियर्स के रूप में शामिल किया। He motivated the people and farmers to farmers of two Sicilian state. They succeeded in winning two states and join with them Italy. Process was completed. कहने का आशय यह है कि मैत्सनी, कावूर और गैरीबाल्डी के प्रयासों के द्वारा यूनिफिकेशन ऑफ इटली का प्रोसेस पूरा हुआ और इस प्रोसेस में पीडमांट में शासन सत्ता प्राप्त करते ही सुधारों की शुरुआत की गई और कावूर ने एक मजबूत सेना का निर्माण किया और अपनी बुद्धि और चातुर्य से फ्रांस के साथ में संधि की ताकि ऑस्ट्रिया को दूर रख सके और गैरीबाल्डी के जो सहायक थे, वॉलंटियर्स थे, उन लोगों ने मदद की। इस प्रकार यूनिफिकेशन ऑफ इटली भी पूरा हुआ। The strange case of Britain. Britain की कहानी कैसी है इसके बारे में। There were four ethnic groups who inhabited the British Isles. Great Britain चार ब्रितानी नस्ल के जातीय समूहों का एक देश था। इंग्लिश, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉट और आयरिश। इन चार राज्यों की अलग-अलग संस्कृति, कल्चर, इनकी थिंकिंग और राजनीतिक परंपराएं थीं। All of these ethnic groups had their own cultural and political tradition. In 1688, English Parliament seized power from monarchy. The Act of Union 1707 between England and Scotland made Scotland a part of England.
तो इंग्लैंड में जो चारों जातीय समूह थे उसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट, इंग्लिश पार्लियामेंट ज़्यादा पावरफुल थी। इसने एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के तहत स्कॉटलैंड को इंग्लैंड में मिला लिया। In the Ireland the English helped the Protestants of Ireland to establish their dominance over Ireland. Ireland में ब्रिटिश ने क्या किया, आयरलैंड के प्रोटेस्ट और, और कैथोलिक जो दो धार्मिक समूह थे उनके डिस्प्यूट का फ़ायदा उठाया और प्रोटेस्टेंट को समर्थन दिया और इस तरीके से आयरलैंड को, को भी, अ, इंग्लैंड ने, अ, ब्रिटिश में, ब्रिटेन में मिला लिया। एक्चुअली 1685 में इंग्लैंड में स्टुअर्ट वंश का जेम्स द्वितीय गद्दी पर बैठा था, जो निरंकुश था और कैथोलिक था, जबकि इंग्लैंड की जनता प्रोटेस्टेंट थी। इसलिए जनता जेम्स को पसंद नहीं करती थी, अपने राजा को पसंद नहीं करती थी। जनता ने जेम्स द्वितीय की पुत्री मैरी और उसके पति ऑरेंज के विलियम, जो हॉलैंड का राजा था, उसको इंग्लैंड में आमंत्रित किया शासन भार संभालने के लिए। जनता ने इनवाइट किया मैरी और उसके पति ऑरेंज के विलियम को, और वे दोनों लोग एक सेना के साथ इंग्लैंड में आए और 1688 में सत्ता प्राप्त की। वहीं से इंग्लैंड की कहानी बदल जाती है। पार्लियामेंट ने जेम्स द्वितीय को राजगद्दी से हटाकर दोनों को, किसको, मैरी और उसके पति को संयुक्त रूप से अपने देश का राजा स्वीकार किया। ये घटना इंग्लैंड के इतिहास में ग्लोरियस रिवॉल्यूशन के नाम से जानी जाती है। इसी समय से इंग्लैंड में राजाओं की जो ऑटोक्रेसी थी वो समाप्त हो जाती है और एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की शुरुआत होती है। A new British nation was formed through the propagation of a dominant English culture. Scot, Welsh, Irish सबको मिला करके ब्रिटिश नेशन को पूरा करने के लिए एक इंग्लिश कल्चर को स्थापित करने की कोशिश की गई। The symbol of New Britain were the British flag, Union Jack जिसके नाम से जाना जाता है, the national anthem God save our noble king. English language were actively promoted and the older nation survived only as subordinate in the union. तो कहने का आशय यह है कि चार जातीय समूहों में जो इंग्लिश थे वो हावी हो गए और चारों मिलकर के ब्रिटेन का निर्माण किए।
Visualizing the nation. In starting a country was represented as a person, as a female figure, जैसा हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन में भी पढ़ा है। The female figure became an allegory of a nation, पहचान बन गई महिला का जो तस्वीर है। Liberty term were also shown in form of broken chain. French revolution हमने इसको पढ़ा है कि राष्ट्र का प्रतीक एक महिला के रूप में और अनेक सारे सिंबल जो NATIONALISM को बढ़ाते थे, तो उसमें ब्रोकन चैन जो थी वो किसका प्रतीक थी? लिबर्टी का। Justice is justice is generally a blindfolded woman carrying a pair of weighing scale. न्याय का प्रतीक एक महिला जिसकी आँखों में पट्टी बंधी है और हाथ में जिसने तराजू ले रखा है। इस तरीके से अनेक सारे चिन्ह और प्रतीकों की पहचान की गई, बनाया गया, निर्माण किया गया ताकि हर एक राष्ट्र अपने राष्ट्र को एक विशेष रूप से प्रस्तुत कर सके और जनता का मन उस राष्ट्र, राष्ट्रीय चिन्हों के साथ में एक राष्ट्र को पहचानने में मदद कर सके। In France nation was christened, christened as Mariana. Mariana, Mariana, Mariana को फ्रांस में राष्ट्र का प्रतीक समझा जाता था। Her characteristics the red cap, the tricolour, the cockade. The statue of Mariana were created in public square as a symbol of unity. Mariana का जो स्टेचू है वो हर जगह बनाया गया जो सिंबल ऑफ यूनिटी के रूप में जाना गया। सिमिलरली इसी तरीके से Germania became the allegory of the German nation. जिस तरीके से फ्रांस में मैरियाना, उसी तरीके से, अ, जर्मेनिया जर्मनी में। NATIONALISM and imperialism. Idea of NATIONALISM become narrow and this was converted to make them strong and to conquer other country और नेशन। जिस तरीके से NATIONALISM बढ़ता रहा, शुरू शुरू में लोगों ने, क्रांतिकारियों ने, लिबरलिज्म को चाहने वालों ने, NATIONALISM वालों ने अपने राष्ट्र के प्रतीक को पहचाना, अपने राष्ट्र का निर्माण किया। लेकिन बाद में ये जो NATIONALISM है, राष्ट्रवाद है, ये उग्र राष्ट्रवाद हो गया और अपने देश को मजबूत बनाने के लिए दूसरे देशों पर भी अधिकार करना शुरू किया। The most serious source of nationalist tension in Europe after 1871 was the area called Balkans. Balkan का जो एरिया है जहां ऑटोमन साम्राज्य का शासन था, वहां ज़्यादा टेंशन थी। वहां क्या समस्या थी जो नेशनलिस्ट के लिए चुनौती भरा कार्य था? The Balkans was the area of ethnic variation and they were fighting with each other. Balkans में अनेक समूह के लोग थे और जो आपस में सदैव लड़ते रहते थे।
Idea of nationalism became narrow and this was converted to make them strong and conquer other country और नेशन। बाल्कन के अंतर्गत आने वाले राज्य कौन-कौन से थे? रोमानिया, स्लोवेनिया, बुल्गारिया और सर्बिया, अल्बानिया और मोंटेनेग्रो, ग्रीस और हर्जेगोविना, मैसेडोनिया, क्रोएशिया, बोस्निया, इस तरीके से 11 राष्ट्र थे। उपरोक्त सभी राज्यों में भौगोलिक और जातीय विभिन्नताएँ थीं और सभी को सामूहिक रूप से स्लाव कहा जाता था। All 11 parts were under the Ottoman Empire. As the different nationalists struggled to define their identity, the Balkans area became an area of intense conflict. मुश्किल होने लगी क्योंकि जितने सारे बाल्कन राज्य थे वो सब आपस में लड़ते रहते थे। ईच पावर, कौन-कौन से? Russia, Germany, England were keen on countering the hold of other powers over Balkan. ये सब जो राज्य थे, देश थे, वो सब बाल्कन राज्यों पर अपना अधिकार जताने की कोशिश कर रहे थे और वो दूसरे राज्यों का विरोध कर रहे थे। This led to a series of war, series of war and finally the First World War. Many countries who were colonized by the European powers began to oppose imperial domination. अब एक तरफ तो बाल्कन की समस्या ने क्या किया, फर्स्ट वर्ल्ड वार वाली जैसी स्थिति ला दी, लेकिन उसी तरफ दूसरी तरफ ये जो शक्तिशाली राष्ट्र थे जिन्होंने दुनिया के अनेक सारे हिस्सों में राष्ट्रों को जीत करके कॉलोनी बनाई थी, वहाँ भी राष्ट्रवाद बढ़ने लगा। एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट्स नेशनलिस्ट के प्रतीक थे। भारत में जो राष्ट्रवाद की शुरुआत हुई वो एंटी कॉलोनियल गवर्नमेंट के रूप में शुरू हुई। अंग्रेजी सरकार जो भी सारे काम करती थी, क्योंकि वो जनता के लिए बहुत नुकसानदायक थे, जनता का शोषण हो रहा था, अधिकारों का हनन हो रहा था, इसलिए भारत में राष्ट्रवाद की शुरुआत हुई और भारत के ही साथ-साथ दूसरे अन्य उपनिवेशों में भी इसी तरीके की प्रक्रिया की शुरुआत हुई फर्स्ट वर्ल्ड वार के आसपास। Nation states came to be accepted as natural and universal. और उसके बाद जो राष्ट्र अस्तित्व में आए वो किस रूप में आए? नेचुरल एंड यूनिवर्सल, अपने प्राकृतिक और सार्वभौमिक रूप में आए। जैसा कि आज के समय में चाहे वो यूरोप का मानचित्र देखें, चाहे भारत का मानचित्र देखें, चाहे दुनिया का मानचित्र देखें, अनेक राष्ट्र हैं जो नेचुरल और यूनिवर्सल फॉर्म में हैं और एक दूसरे को भी एक्सेप्ट करते हैं। Thank you, thank you very much.